दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि Facebook पर Watch Video History को कैसे आप Clear कर सकते हैं याने Delete कर सकते हैं अगर आप एक Facebook User है तो आपको पता होगा जब भी आप Facebook पर कोई भी वीडियो को वाज करते हैं तो दोस्तों Watch History में वो सारा Save रह जाता है और कभी कभी क्या होता है दोस्तों कि हमारा facebook के home page में या फिर दोस्तों किसी भी group में या फिर facebook पर कोई भी ऐसा वीडियो आप देखते हैं तो दोस्तों क्या होता है कि उसी topic या फिर उसी category के बहुत सारे वीडियो आपको suggest में आता है और आप वहाँ पर वीडियो देखते है आपको बहुत सारे के वीडियोस मिलेंगे जिस तो आप देखना नहीं चाहते हैं या फिर दोस्तो आप अगर उस पर कभी भी क्लिक कर देते हैं तो उसी परकार का वीडियो आपको देखने को मिलता है तो आज मैं आपको बताऊँगा कि फेस्बुक पर आप कैसे वाच कुसी टॉपिक पर आपका वीडियो आए क्यों कैसे दोस्तों आप यह सारा किलियर करेंगे यह सारा हिस्ट्री को डिलिट करेंगे ताकि आगे से आपको उस परकार का वीडियो देखने को ना मिले चलिए सुरू करते हैं दोस्तों वीडियो को सुरू करने से पहले हमेशा की तरह आपसे रिक्वेश्ट करना चाहता हूँ चानल पर अगर आप पहली बार आये हैं तो प्लीज चान को सब्सक्राइब कर लिजे और बगल में जो बैल नोटिफिकेशन है उसे प्रेस करके अल नोटिफिकेशन को जरू दबा दीजेगा इससे क्या होगा कि जब भी मैं कोई नया वीडियो पोस्ट करूंगा इस चानल पर तो इसकी नोटिफिकेशन आपको सही समय पर पहुंच सके तो दोस्तों अगर आप अपने फेस्बूक एकाउंट पर वाच वीडियो हिस्ट्री को किलियर करना चाहते हैं सबसे पहले आपको यहां थिरी लाइन में जाना होगा उसके बाद दोस्तों आपको नीचे आना होगा यहां पर आप दिख सकते हैं सेटिंग्स और फ्राइवेसी का उप्शन है इस पर किलिक करना होगा फिर आपके सामने सेटिंग्स का उप्शन आएगा यहां पर आपको क्लिक करना होगा जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफिस देखने को मिलेगा आपको नीचे आना होगा यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं यूर फेस्बुक इंफर्मेशन लिखा हुआ है और इसके नीचे सेकेंड में एक्टिविटी लॉग लिखा हुआ है यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों लिखा हुआ है विव एन मैनेज और इंफर्मेशन एंड सम सेटिंग्स यहाँ पर दोस्तों आपको एक बर किलिक करना है यहां पर category search कीजेगा और उसके बाद date search कीजेगा अगर all time का आपको delete करना है तो सबसे पहले तो category में आपको click कर लेना होगा यहां पर click करने के बाद आप last में यहां पर click कीजेगा इस वाले option पर आप click कीजेगा जिसमें लिखा हुआ है logate action and other activities यहां पर click कीजेगा इसके नीचे देख सकते हैं search history आप यहां पर देख सकते हैं video you have watch it लिखा हुआ इस पर आप click करके watch history को delete कर सकते हैं तो मुझे अभी क्या करना है कि यहां पर जो भी video मैंने देखा है facebook पर वो हमें clear करना है पर click करना है यहां पर हम click करेंगे उसके बाद हमारे सामने जो भी video मैंने देखा है आप देख सकते हैं कुछ इस परकार से यहां पर आपको देखने को मिलेगा आपको पता होगा बहुत सारे ऐसे ऐसे category के videos आ जाते हैं आजकल जो दोस्तों आप देखना पसंद नहीं करते हैं या फिर दोस्तों गलती से आपने देख लिया है और आपको बार बार उसी तरह का video recommend किया जा रहा है suggest किया जा रहा है बार बार वही आपके home page में आता है तो यह सही नहीं है क्योंकि आप उस video को नहीं देखना चाहते हैं दोस्तों अगर आप यहां पर clear करेंगे तो उस traffic का video आपको देखने को नहीं मिलेगा इसके लिए दोस्तों आप क्या करेंगे यहां पर कुछ इस परकार से three dot पर click कीजेगा नीचे delete का button आएगा इस पर click कर दीजेगा एक एक करके आप यहां से delete कर सकते हैं अगर दोस्तों आप एक साथ में delete करना चाहते हैं तो computer या फिर laptop में आपको अपना account को login करना होगा तो दोस्तों mobile phone के application से अगर आप facebook application से करते हैं तो एक एक करके आपको इस परकार से delete करना होगा आप जैसे delete करेंगे यहां पर no item आपका देखने लगेगा फिर दोस्तों आप video section में चाहेंगे आप एक बार refresh करेंगे तो उस topic पर आपको वीडियो देखने को नहीं मिलेगा जो भी topic आप पसंद नहीं कर रहे हैं उस topic पर वीडियो आपको देखने को नहीं मिलेगा आइओप की दोस्तों आपको पता चल गया है कि आप अपना facebook account पर watch video history को कैसे clear यानि delete कर सकते हैं वीडियो पसंद आया तो like कर ये दोस्तों के साथ share कर दीजे चैनल पर पहली बार आया है तो चैनल को subscribe कर लिजे मिलते हैं दोस्तों next वीडियो में thank you so much thanks for watching जैहिन बंदे मातरम